Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। बहुत ही कमाल के किचन टिप्स हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही देखिएगा, तभी पता चलेगा कि वीडियो में है क्या। नंबर वन, आलू के पराठे बनाते समय आलू के मिश्रण में थोड़ी सी कसूरी मेथी डालना नहीं भूलें। पराठे इतने स्वादिष्ट होंगे कि हर कोई ज़्यादा खाना चाहेगा। नंबर टू, इडली, डोसे, मंगोड़ी या पकौड़ी के मिश्रण में दूध डालकर फेंटें, व्यंजन बहुत ही कुरकुरा बनेगा। इस घोल को फेंटने के बाद ही नमक डालें और तुरंत उतार लें। उतारें, पहले नमक डालने से व्यंजन में कुरकुरापन नहीं रहता है। फ्रेंड्स, जब भी हम कोई पकौड़ी या मंगोड़े कुछ भी बना रहे होते हैं तो नमक इंस्टेंट ही डालना चाहिए, पहले से नहीं डालना चाहिए। आपके पकौड़े या कुछ भी बना रहे हैं आप, वो बहुत ज़्यादा कुरकुरे बनेंगे। नंबर थ्री, दूध को हल्की आंच पर उबालने से उसमें मलाई अधिक जमती है। नंबर फोर, यदि आप एक ऐसी recipe पका रहे हैं जिसमें प्याज और लहसुन दोनों को भूनने की आवश्यकता है तो पहले प्याज को तलें। इसका कारण यह है कि प्याज को नरम होने में अधिक समय लगता है, जबकि लहसुन आसानी से जल जाता है। नंबर फाइव, प्रेशर कुकर अंदर से काला हो गया हो तो उसको अंदर एक बड़ा गिलास पानी में चार बड़े चम्मच सिरका डालकर ये इसकी कालिक एकदम दूर हो जाएगी। नंबर सिक्स, बर्तनों पर जमे मैल को साफ करने के लिए पानी में थोड़ा सा सिरका व नींबू का रस डालकर उबाल लें, मैल छूट जाएगा। नंबर सेवन, आलू बड़ा या समोसे के स्वाद में खट्टापन लाने के लिए आप अमचूर और नींबू की जगह टाटरी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर एट, अगर आप कभी बेसन चीला बना रहे हैं तो तेल की जगह बटर या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। फ्रेंड्स, कभी भी बेसन का चीला यदि आप बना रहे हैं तो आप उसे तेल की जगह बटर में भी उसको सेक सकते हैं, तो उसका जो स्वाद है वो और भी बढ़ जाता है। नंबर नाइन, कभी भी अगर आप घर पर भटूरे बना रहे हों तो उसके आटे में एक उबला आलू भी पीस कर डाल दें, इससे भटूरे और भी स्वादिष्ट लगते हैं। नंबर टेन, यदि आपके चीनी के डिब्बे में बहुत सारी चींटियां लग गई हैं और इन्हें बाहर निकालना मुश्किल है तो एक अखबार में एक टुकड़ा कपूर लपेटें और लपेट कर डिब्बे के भीतर रख दें, चींटियां अपने आप बाहर निकल जाएंगी। नंबर इलेवन, यदि आपको लहसुन का छिलका हटाने में परेशानी आती है तो इसे कुछ समय के लिए गर्म तवे पर रख दें, फिर इसका छिलका हटाएं, ये आसानी से छिल जाएंगे। नंबर ट्वेल्व, अक्सर ऐसा होता है कि काफ़ी समय तक दालें पड़ी रहें तो इनमें कीड़े पड़ जाते हैं। इससे बचाने के लिए आप दालों में नीम के पत्ते डाल दें, इससे दालें ख़राब नहीं होंगी। नंबर थर्टीन, विशेषज्ञों का मानना है कि दिन दिन के दो तीन खजूर का सेवन आपके लिए आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। इसलिए खजूर डायबिटीज़ रोगियों के लिए एक स्वस्थ डिश में मीठी चीज़ें या मिठाई की जगह ले सकते हैं। जो डायबिटीज़ के रोगी हैं वो आ, मीठा खजूर ले सकते हैं अपनी डिश में। नंबर फोर्टीन, नारियल पानी में विटामिन ई की अच्छी मात्रा होती है, इसलिए रोज़ इसे रोज़ाना पीने से बाल मजबूत होते हैं, साथ ही वे घने काले और रेशमी बनते हैं। इससे बालों का झड़ना भी बंद होता है। नंबर फिफ्टीन, किसी भी तरह की त्वचा संबंधी समस्या हो या फिर चेहरे पर नेचुरल ग्लो लाना हो, गर्म पानी इसका सही उपाय है। जो हर रोज़ सुबह सुबह गर्म पानी पीना शुरू कर दें, थोड़े ही दिन में आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी और कील मुहासे व पिंपल्स से भी छुटकारा मिल जाएगा। नंबर सिक्सटीन, अगर आप दूध को किसी वजह से फ्रिज में नहीं रख पा रहे हैं तो पकाते समय उसमें एक इलायची तोड़कर डाल दें, इससे दूध लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, जैसे कि कभी-कभी हम फ्रिज में दूध को नहीं रख पाते हैं और वो बाहर रखा रह जाता है, तो आप जब दूध बॉयल कर रहे हैं तो उसमें एक इलायची डालकर ज़रूर उबाल दें, आपका दूध बिल्कुल भी जल्दी ख़राब नहीं होगा। नंबर सेवनटीन, बरसात के दिनों में अक्सर नमक सूखा नहीं रह पाता है, वह सील जाता है और गीला गीला सा हो जाता है। आप नमक की डिबिया में सात से आठ चावल के दाने डाल दें, तब उसमें बहुत कम सीलापन आएगा। नंबर एटीन, अगर आप चाय नाश्ते की जगह यदि खाली पेट घी का सेवन करते हैं तो ये आपकी सेहत को भी बनाए रखेगा और आपको भरपूर एनर्जी भी देगा, जिससे आपको कभी थकान महसूस नहीं होगी। इसके अलावा खाली पेट घी खाने से हमारी कई शारीरिक निम्न परेशानी भी दूर हो जाती हैं। नंबर नाइनटीन, अगर आपको काम के तनाव के चलते रात में ठीक तरह से नींद नहीं आती है तो आपको हल्दी का दूध पीना चाहिए। हल्दी में मौजूद अमीनो एसिड अच्छी नींद में मदद करता है। नंबर ट्वेंटी, हरी मटर को अधिक समय तक ताज़ा रखने के लिए प्लास्टिक की थैली में डालकर फ्रिज में रख दें। नंबर ट्वेंटी वन, रोज़ सुबह खाली पेट नींबू का रस और शहद गर्म पानी में मिलाकर पीना चाहिए। इससे आपके शरीर में फुर्ती आती तथा मोटापे को कम करने में भी बड़ा ही लाभदायक है। नंबर ट्वेंटी टू, खीरा ककड़ी में 95 प्रतिशत पानी होता है, इसलिए जब भी हम ककड़ी को खाते हैं तो उसके बाद हमें प्यास नहीं लगती। नंबर ट्वेंटी थ्री, कोई भी स्वीट डिश बनाते समय उसमें एक चुटकी नमक मिलाने से उसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। नंबर ट्वेंटी फोर, चावलों को खिला खिला बनाने के लिए उसे बनाते समय पानी में एक चम्मच घी और कुछ बूंदें नींबू के रस की मिला दें।
इससे आपके चावल बहुत ज़्यादा खिले खिले बनेंगे। नंबर ट्वेंटी फाइव, ग्रेवी का स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते समय उसमें आधा छोटा चम्मच चीनी डाल दें। इससे आपकी ग्रेवी स्वादिष्ट तो बनेगी ही, साथ में कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज की ट्वेंटी फाइव cookingtips आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी। Thanks for watching my video.